Hello friends, welcome to Hari technical. दोस्तों, आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में सिखाऊंगा एलईडी का आईसी फॉल्ट है तो कैसे पहचानें और इसको कैसे ओके करें। तो दोस्तों, वीडियो पर बने रहे, लास्ट तक देखिए, जानिए, समझिए, सीखिए। तो दोस्तों, ये जो एलईडी है इसमें मैं सिरिंज लैंप का कनेक्शन कर दिया हूँ और ये बिल्कुल ग्लो नहीं कर रहा है। तो दोस्तों देखिए, अगर आप कभी भी एलईडी को रिपेयर कीजिएगा तो इस तरह का पीएफ ज़रूर लगा लीजिएगा किसी भी एक लेग में करंट का। इसका वैल्यू है दोस्तों 155 से 450 वोल्ट और इसमें एक रेजिस्टेंस लगा लीजिएगा 470 का, नहीं तो 1 मेगा ओम का, ठीक है। इसी लेग में एक कनेक्शन कर लेना है आपको। तो दोस्तों मैं कनेक्शन नहीं किया हूँ क्योंकि इसका दूसरा फॉल्ट है, आईसी का फॉल्ट है, लेकिन ये दूसरा टाइप का है। देखिए ये थोड़ा देर हीट होके ये जल रहा है, उसके बाद में देखिए हल्का हल्का ग्लो कर रहा है। तो दोस्तों मैं आईसी को शॉर्ट कर रहा हूँ और ये देखिए, ये देखिए इसका रोशनी तेज हो गया। और देखिए इसमें एक लूज कनेक्शन भी है जो वहाँ से धुआं हल्का हल्का दे रहा है, देख सकते हैं। ये देखिए लूज कनेक्शन और ये देखिए यहाँ पर इस तरह का फॉल्ट हो गया है, देखिए इस तरह का। तो देखिए धुआं छोड़ रहा है, यहाँ यहाँ स्पार्क कर रहा है इस जगह में ट्रांसफार्मर का एक लेग में, यानी कि यहाँ सोल्डिंग सही से पकड़ा नहीं है। तो ये हो गया, कभी-कभी लूज कनेक्शन का प्रॉब्लम आता है जिसके कारण एलईडी ग्लो नहीं करता है। अभी देखिए ये पूरा बिल्कुल ग्लो कर रहा है। चलिए मैं इसमें सोल्डिंग कर लेता हूँ। तो दोस्तों कभी-कभी एलईडी में लूज कनेक्शन के कारण भी कम जलता है, जिसके कंपोनेंट्स कनेक्ट नहीं होने के कारण एलईडी नहीं जल पाता है। तो आप लोग क्या कीजिएगा, कंपोनेंट को भी चेक कर लीजिएगा इस तरह से। तो दोस्तों मैंने इसमें सोल्डिंग कर दिया हूँ, देख सकते हैं। अब चलिए अच्छा से सोल्डिंग चेक कर लेता हूँ। धुआं देखिए, धुआं निकल रहा है। तो दोस्तों अब मैं इसको देखिए, ये एलईडी अभी भी बिल्कुल कम जल रहा है। तो ये जो आईसी का लेग है यहाँ पर सोल्डिंग करना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए ये जो दो लेग है आईसी का, इसको सोल्डिंग से सोल्ड कर लीजिएगा, एलईडी बिल्कुल ओके हो जाएगा। इस तरह से देखिए अभी जल रहा है एलईडी। अभी हटा देने के बाद देखिए ये एलईडी नहीं जल रहा है। इसका एक एसएमडी भी फ्यूज है, तो ई एसएमडी, एसएमडी को भी शॉर्ट कर लेंगे निकाल कर।
तो दोस्तों इसको दोस्तों ये जो एमपीसीबी है इसको चेंज करने से अच्छा होगा, नहीं तो इसका एक वीडियो में बनाया हूँ, देख सक जाके देख सकते हैं। अगर आपका एक एमपीसीबी फ्यूज हो जाए तो इसको सर्किट से कैसे ओके करें जिससे दूसरा फ्यूज ना हो कभी। तो इसको मैं सोल्डिंग कर दिया हूँ और चलिए इसको अच्छा से कर लेता हूँ। लेकिन दोस्तों इसमें जो प्रॉब्लम है वो आईसी प्रॉब्लम है, यानी कि इसका आईसी का ही प्रॉब्लम है। तो देखिए मैं फिर आईसी को शॉर्ट कर रहा हूँ और एलईडी जल रहा है। इसमें एसएमडी ज़्यादा नहीं है जिसके कारण कम रोशनी दे रहा है। तो इस तरह से मैं इसको शॉर्ट कर दूंगा आईसी को और इस पीएफ को एक लेग में किसी करंट में लगा लूँगा, एलईडी बिल्कुल ओके हो जाएगा। तो दोस्तों आप लोग भी इस तरह से रिपेयर कीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को subscribe कीजिएगा और दोस्तों Bell icon को दबाना मत भूलिएगा। Thank you for watching Hari technical.